हरिओम प्रिय दर्शकों, मैं हूं Pt Balram Pandey, हाजिर हूं अगस्त 2023 वृष राशि वालों का मासिक राशिफल लेके। बात करेंगे आपका स्वास्थ्य, आपका करियर, आपका व्यापार, आपकी मैरिज लाइफ, आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी और स्टूडेंट के लिए ये अगस्त का महीना क्या रिजल्ट देने वाला है। साथ में हम जानेंगे वो उपाय जिसे करके आप अगस्त के महीने को बहुत बेहतर बना सकते हैं और साथ में हम जानेंगे वो सभी बातें जो आपके मन में उठ रही हैं, वो सभी प्रश्न के जवाब हम जानेंगे जो आपके मन में उठ रहे हैं। और ये राशिफल आपके चंद्र राशि के आधार पे है। आइए सबसे पहले जान लेते हैं ग्रहों की स्थिति। तो आपके द्वादश भाव में गुरु और राहु विराजमान हैं, तो आपके तृतीय भाव में सूर्य, आपके चतुर्थ में मंगल, बुध और शुक्र विराजमान है, तो आपके षष्ठम भाव में केतु, तो आपके दसम भाव में शनिदेव विराजमान है। तो ये है ग्रहों की स्थिति। तो आइए जान लेते हैं कि नवग्रह आपको क्या रिजल्ट देने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं स्वास्थ्य की। तो स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखा जाए तो प्रथम भाव और प्रथम भाव के अधिपति बन रहे हैं शुक्र, और शुक्र हैं चतुर्थ भाव में, जो कि ये सूर्य की राशि है। और अभी तो ठीक है, सामान्य स्थिति है थोड़ा, पर 17 तारीख जब सूर्यदेव यहाँ पर राशि परिवर्तन करके आ जाएंगे तब स्थितियाँ बहुत ज़्यादा गंभीर हो जाएंगी। थोड़ा आपको सीरियस रहना होगा अपने स्वास्थ्य के प्रति। स्वास्थ्य को अभी भी आपको बहुत हल्के में नहीं लेना है, ध्यान रखना है, पर 17 तारीख के बाद विशेष तो आपको कहा जाए तो योग प्राणायाम कर, करते रहना चाहिए और हम लास्ट में उपाय भी जानेंगे, उसे भी आपको करना चाहिए। तो वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहिएगा और ख़ासकर अपने माता पिता के स्वास्थ्य का भी आपको ध्यान रखना चाहिए, उनके स्वास्थ्य में भी समस्याएं दिखाई दे रही हैं। और विशेषकर अभी जैसे मौसम चेंज हुआ है, बरसात का समय, और ख़ासकर ये चतुर्थ भाव में स्थितियां बन रही हैं, तो इसलिए आपको कफ जन्य तकलीफ़ें ना हो, हृदय से संबंधित तकलीफ़ें ना हो, अर्थात खान पान में और विशेषकर जल, पानी का विशेष रूप से ध्यान रखें कि स्वच्छ हो, बल्कि गर्म पानी पिएं तो और भी बेहतर है। बाकी उपाय भी हम जानेंगे। आइए आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं विद्यार्थियों की, स्टूडेंट की। तो विद्यार्थियों के लिए समय बहुत बेहतर है। कहा जाए तो बेहतर समय में से एक मौका मिला है आपको फिर से कि जो भी आप करना चाहते हैं, जैसे कहा जाए तो झंडे गाड़ सकते हैं। विद्यार्थियों के लिए समय, जैसे आपको एडमिशन लेना हो, अपना कॉलेज स्कूल शुरू करना हो, या कोई भी काम पढ़ाई लिखाई से जुड़ा हुआ करना हो, तो बहुत बेहतर समय है, क्योंकि बुधादित्य योग का निर्माण हो रहा है और बुध और सूर्य मिलकर बुधादित्य योग का निर्माण करते हैं, जो कि चतुर्थ भाव में हो रहा है।
तो बहुत अच्छी स्थिति है और देखा जाए तो यहाँ पर आपका आत्मविश्वास मजबूत रहेगा। जो भी निर्णय लेना है तो आप सही निर्णय ले पाएंगे और हर एक काम आपका बनता हुआ दिखाई देगा। और ख़ासकर उन लोगों के लिए और भी बेहतर है जो लोग सरकारी क्षेत्र में हैं, अर्थात सरकारी स्कूलें हैं वहाँ पर पढ़ाई करते हैं उनके लिए, क्योंकि सूर्य सरकार के कारक हैं। और यहाँ पर चतुर्थ भाव में बैठ के दशम में दृष्टि डालेंगे, वो भी सरकार का क्षेत्र है। तो कहा जाए तो कुल मिला के बहुत बेहतर स्थिति है। और मंगल भी यहाँ विराजमान है, फिर मंगल आके आके आपके पंचम भाव में आ जाएंगे अठारह तारीख से, तो यहाँ भी बड़े बढ़िया मतलब आपके अंदर ऊर्जा आ जाएगी और भी ऊर्जा के साथ पढ़ाई लिखाई कर सकेंगे। तो विद्यार्थियों के लिए समय बहुत बेहतर है। आइए आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं लव पार्टनर की। तो लव पार्टनर के लिए देखा जाए तो इनके लिए भी विद्यार्थियों की तरह बहुत अच्छा मौका है। हाँ, बस थोड़ी ये बात है क्योंकि शुक्र रोमांस के कारक हैं लव लाइफ के, तो यहाँ पर ये चतुर्थ भाव में रहेंगे, सूर्य के राशि में है, फिर सूर्य के साथ युति होगी, ये अच्छी बात नहीं है। फिर भी बुध यहाँ पर अधिपति बन रहे हैं आपके पंचम भाव में और बैठे हैं चतुर्थ भाव में, बुध का निर्माण निर्माण कर रहे हैं। तो कहा जाए तो स्थितियां बेहतर इसलिए कही जाएगी कि आप अपने बुद्धि के बल पे, अपने आत्मविश्वास के बल पे यदि छोटी बहुत कोई समस्याएं आती हैं, कुछ मन में खटास होता है ऐसा, तो वो फिर दूर हो जाएंगी। बस आपको अपने लव पार्टनर से बहुत ज़्यादा अपेक्षा नहीं करना है, है ना, कि ऐसा वैसा ये वो ये सब दिमाग में नहीं रखना है। अपने लाइफ को बेहतर ढंग से चलाने की कोशिश करना है, ठीक है। और बाकी हम उपाय भी जानेंगे लास्ट में। फिर भी मैं यही कहूँगा कि लव लाइफ के लिए समय बेहतर है। एक और यहाँ पर यह भी हो सकता है कि जिन लोगों के ब्रेकअप हो गए थे उनके पैचअप की स्थिति बन सकती है, तो बहुत अच्छी स्थिति है। चलिए आइए आगे बात करते हैं मैरिज लाइफ की। तो मैरिज लाइफ के लिए भी बहुत अच्छा समय है। मैरिज लाइफ में भी खुशखबरी आने वाली है। यदि कुछ समस्याएं थी, वाद विवाद था, ऐसी उलझनें थी, तो वो सब दूर हो जाएंगी और प्रेम बढ़ेगा। और आपके जो लाइफ पार्टनर है उनके जीवन में भी कोई बड़ा चेंज होने वाला है, कोई बड़ा बदलाव, उनको धन लाभ होने की स्थिति बन सकती है। और ख़ासकर उन लोगों के लिए जो सेना वगैरह के क्षेत्र में रुचि रखते हैं या खेलकूद के क्षेत्र में रुचि रखते हैं, यदि ऐसा आपका कोई करियर बनाने की इच्छा है तो ये क्षेत्रों में आपको अच्छा मौका मिल सकता है। यदि आप प्रयासरत है रत हैं, बहुत समय से प्रयास कर रहे हैं, तो संभव है कि आपको मौका मिल जाए। अब ये है कि आपके तृतीय भाव की स्थिति, मंगल की क्या स्थिति जन्म कुंडली में है, इसीलिए हमने एक सिस्टम बनाया है कि जिसके थ्रू आप हर महीना आपको जानकारी दी जाएगी। आपकी जो जन्म कुंडली है उसको देख के हर महीना आपको जानकारी दी जाएगी। ये जो ग्रहों का परिवर्तन है, अब जैसे मासिक राशिफल देख रहे हैं तो एग्जैक्ट आपकी जन्म कुंडली के हिसाब से कैसा है ये तो अब जैसे वृष राशि है तो वृष राशि के बहुत लोग, लाखों करोड़ों लोग होंगे, तो क्योंकि पर्सनल कुंडली थोड़ा अलग होती है, ग्रहों की स्थिति अलग होती है, तो इसलिए फलादेश में थोड़ा बदलाव हो जाता है। इसीलिए कभी-कभी लगता होगा कि ये जो बता रहे हैं तो ये हंड्रेड परसेंट नहीं मैच कर रहा है, कुछ कर रहा कुछ नहीं कर रहा। क्यों? क्योंकि आपकी जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थिति यदि दूसरी हुई तो फिर नहीं मैच करता, यदि सेम हुई जैसे यहाँ गोचर में है तो फिर मैच करने लगता है। तो ये जानकारी हर महीना आपको दी जाएगी और उपाय भी बताए जाएंगे, वो भी ऐसे उपाय जो आप कर सकें। तो इसके लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, सदस्यता ले सकते हैं और आपको हर महीना जानकारी प्राप्त होती रहेगी। कैसे आप जुड़ सकते हैं इसकी वीडियो है, या आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं तो आपको जानकारी दी जाएगी। तो आइए आगे बढ़ते हैं। तो कहा जाए तो दाम्पत्य जीवन, आपकी मैरिज लाइफ बहुत बेहतर है। आइए अब आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं व्यापारियों की। तो व्यापारियों की बात करें तो व्यापारियों के लिए भी समय बढ़िया है। आ, इनके लिए कहा जाए तो वो समय है जो बहुत समय से इंतज़ार कर रहे थे। आप बहुत परेशान थे यदि व्यापार नहीं चल रहा था, तो अब संभव है कि आपके व्यापार में ज़रूर थोड़ी चाहे थोड़ा ही बदलाव हो, पर कुछ अच्छा पॉजिटिव बदलाव होगा और अच्छे मौके आपको मिलने वाले हैं, अच्छे ऑफर डील आपको अच्छी प्राप्त होने वाली है। बस इस बात का ध्यान रखना है कि देवगुरु और राहु की स्थिति द्वादश भाव में है, युति है, इसलिए थोड़ा आपको ध्यान रखना होगा कि भ्रमित नहीं होना, बाकी स्थितियां बेहतर हैं व्यापारियों के लिए। अब हम बात कर लेते हैं करियर की। तो करियर की स्थिति भी शनिदेव विराजमान है और शनिदेव अधिपति भी बन रहे हैं और आपके भाग्य भाव के भी अधिपति शनिदेव बन रहे हैं। तो कहीं ना कहीं भाग्य भी आपको साथ देने वाला है, भाग्य का साथ मिलेगा और करियर में भी बेहतर स्थिति बनेगी और ज़रूर आपके जीवन में बदलाव हो गया होगा, क्योंकि शनिदेव जनवरी से यहाँ विराजमान हैं। तो जी ज़रूर आपको ऐसा ऐसा कोई ना कोई स्थिति बनी होगी, ऐसा कोई समय बना होगा कि आप कहीं ना कहीं सेटल हो गए होंगे। अब ये अलग बात है कि शनिदेव की स्थिति आपके जन्म कुंडली में कैसी, ये ज़रूर देखिए। फिर भी कहीं ना कहीं गोचर में जो होता है उसका 50% लाभ जरूर मिलता है और 50% हमारी जन्म कुंडली का प्रभाव पड़ जाता है। तो ज़रूर आपको कहीं ना कहीं लाभ मिलता हुआ दिखाई दे रहा होगा और बेहतर स्थिति करियर में रहने वाली है। तो प्रिय दर्शकों, अब हम आगे जान लेते हैं उपाय। तो उपाय के रूप में एक तो भगवान सूर्य की आराधना करना आपके लिए बेहद जरूरी होगा।
और साथ में माँ लक्ष्मी की आराधना करनी है। माँ लक्ष्मी के कोई भी जो भी मंत्र आपसे बनते हो, कोई भी नाम मंत्र बने, तो ओम श्री महालक्ष्मी नमः, ये आप जप सकते हैं एक माला कम से कम, ज़्यादा जितना जपे उतना बेहतर है। और स्त्रियों का सम्मान करें और जो स्त्रियां हैं वो पुरुषों का सम्मान करें, अर्थात अपने विपरीत का सम्मान करना है। और देवी की आराधना, माँ लक्ष्मी की आराधना आपको करनी है। माँ लक्ष्मी की आराधना में एक तो मंत्र आप जप सकते हैं, दूसरा यदि लक्ष्मी कमल मिल जाए तो वो अर्पित कर सकते हैं शुक्रवार शुक्रवार, यदि संभव हो तो हर दिन करिए। और कभी मौका मिले महीने में तो लक्ष्मी जी का हवन लक्ष्मी कमल से कर लीजिए। तो ये उपाय हैं जिन्हें अब ऐसा नहीं कि ये तीनों उपाय हैं तीनों करना, एक कोई कर सकते हैं या तीनों कर लीजिए तो और भी बढ़िया है। तो ये उपाय कर सकते हैं जिससे आपके जो थोड़ी बहुत समस्याएं हैं, सूर्य भगवान को अर्घ देना है, उनकी आराधना करना है, पहले मैं बता चुका हूँ। तो ये इस बात का ध्यान रखिए। बस ये समय आपके पक्ष में है, कहा जाए तो हर तरह से बस स्वास्थ्य का थोड़ा ध्यान रखना है, बाकी स्थिति आपके पक्ष में है। आपके लिए राजयोग ही निर्माण हो रहा है, आपके लिए बड़ा राजयोग निर्माण हो रहा है, उसका फायदा लेना है, बस कर्म करना है।